वन होप आप लोग जहाँ भी होंगे अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं West Bengal centralised admission portal के बारे में। और गुड न्यूज़ है आपके लिए, West Bengal centralised admission portal ने Phase-2 से रिलेटेड अपडेट दे दिए हैं। एक प्रॉपर शेड्यूल आ चुका है, कब से स्टार्ट होगा, कब आपका एलोकेशन होगा, उसमें अपग्रेड कैसे करना होगा, ठीक है, सारा चीज़ों पे उन्होंने बताया हुआ है। तो चलते हैं हम लोग ऑफिशियल साइट पे, wbcap.in वाले वेबसाइट पे, वहाँ पे जाके आपको पूरा इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो चलिए अब वन बाय वन जो भी इन्फॉर्मेशन है आपको बताने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
हेलो एवरीवन, कैसे हो सारे। तो गुड न्यूज़ है आपके लिए, आज है फिफ्थ ऑफ अगस्त और फाइनली आपका शेड्यूल जो है Mop-Up Round का यानी Phase-2 का रिलीज़ कर दिया गया, ठीक है। काफ़ी मतलब इंतज़ार था आप लोगों को, बेसब्री से इंतज़ार था कि Phase-2 कब से स्टार्ट होगा, Mop-Up Round कब से स्टार्ट होगा, मुझे एडमिशन लेना था। काफ़ी मतलब क्वेश्चन आ रहे थे और फाइनली आपका शेड्यूल जो है रिलीज़ कर दिया गया है। ये आपके लिए काफ़ी अच्छी खबर है, ठीक है। अगर जो लोग एडमिशन अभी भी नहीं ले पाए हैं, जो लोग एडमिशन कैंसिल कर दिए हैं, जो इनको सीट मिल गया था उन्होंने फ़ीस पेमेंट नहीं किया था, अब उनको टेंशन हो गया था कि मुझे 1 ईयर बैक हो जाएंगे ये वो, अब जो भी आपके आपका था, और फाइनली इन्होंने अपडेट दे दिया है, शेड्यूल भी इन्होंने दे दिया है, उसी शेड्यूल के अकॉर्डिंग आपको, आपको करना होगा, ठीक है। अब हम लोग वन बाई वन जो भी चीज़ें होगा वो बात करेंगे। ये ध्यान रखिए, ये लास्ट चांस आपको दिया जा रहा है, इसके बाद कोई चांस नहीं मिलेगा। Mop-Up Round के बाद आपको कोई चांस नहीं मिलेगा कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। तो जो भी चीज़ें कीजिएगा ध्यान से कीजिएगा। मैं आने वाले वीडियो में बहुत सारे बातें आपको बताऊंगा, तो मेरे साथ आप बने रहिए, ठीक है। आपका एडमिशन, अ, मेरे हिसाब से चलेगा तो आपका एडमिशन डेफिनेटली होगा। बस कुछ कुछ बातों को ध्यान रखिएगा, ठीक है, गलतियां नहीं कीजिएगा। जैसे फर्स्ट फेज में काफ़ी लोग गलतियां किए थे, अच्छे मार्क्स, अ, रह के भी उनको अच्छा कॉलेज नहीं मिला, ठीक है, और उन्होंने प्रेफरेंस में गलती किया, तो वो गलती आपको नहीं करना है। और क्या होता है कि अगर आप प्रेफरेंस गलती डालोगे ना तो आपका क्या होता है, लोअर कैटेगरी का कॉलेज मिल जाएगा, फिर आपको उसमें लेना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ रहता है। पर मैं हूँ, मैं शुरू से एंड तक आपको गाइड करूँगा। जब से एडमिशन स्टार्ट हुआ है तब से आपको गाइड किया जा रहा है, तो मेरे साथ आप बने रह सकते हो। और यहाँ पे आपको एक ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, ठीक है। यहाँ पे एक प्रॉपर गाइडेंस मिलने वाला है। जो भी चीज़ें होता है आपको ऑफिशियली जो भी आता है आपको डेफिनेटली समझाया जाता है, ताकि आप कोई गलतियाँ ना करो, ठीक है। और शेड्यूल से जाने से पहले ये ध्यान रखिए, आपके पास कोई सीट ना रहे तभी आप Mop-Up Round में जा सकते हो। मतलब इसका मतलब क्या हुआ थोड़ा आप समझ लीजिए। मतलब आपके पास क्या रहेगा ना, किसी भी कॉलेज में आपका एडमिशन ना रहे, ठीक है। अगर आप Mop-Up Round में जाना चाहते हो, वेस्ट बंगाल सेंट्रलाइज पोर्टल पे जाहिर सी बात है आपने रजिस्ट्रेशन किया है, तो
वैसे कैंडिडेट जिनको अगर एडमिशन हो गया, अब चाहते हैं कि नहीं उसमें तो एडमिशन है फिर Mop-Up Round में जाएँ, तो ऐसा नहीं हो सकता। वैसे कैंडिडेट ही एलिजिबल है जो अभी क्या है फ्रेश अप्लाई करेंगे। जब मैं शेड्यूल बताऊंगा फ्रेश अप्लाई करेंगे मतलब जो अभी तक अप्लाई किए ही नहीं, तो वैसे कैंडिडेट एलिजिबल है। दूसरा वैसे कैंडिडेट एलिजिबल है जिन्होंने फीस तो जमा कर दी, मतलब सीट तो अलॉट हो गया था, ठीक है, पर उन्होंने फीस ही जमा नहीं किया। और वैसे तीसरे वैसे कैंडिडेट है जिन्होंने फीस जमा कर दिया, एडमिशन ले लिया, अब उनको क्या था कि बाद में उन्होंने सीट को विड्रॉल कर लिया, यानी एडमिशन कैंसिल कर दिया वहाँ से, तो वैसे कैंडिडेट भी एलिजिबल है, ठीक है। बाकी जिनको अगर सीट एलोकेशन हो गया, अभी करंट डेट में उनको सीट मिल चुका है, उन्होंने फिजिकल वेरिफिकेशन करवा लिया, तो आप एलिजिबल नहीं हो। जब जब तक आपके पास सीट है तब तक आप एलिजिबल नहीं हो, ये ध्यान रखिएगा। इन्होंने ये भी बोला है कि जिनको भी सीट अगर अलॉट हुआ था, ठीक है, आ, उन्होंने फिजिकल वेरिफिकेशन उनको करवाना ज़रूरी है, ठीक है। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई से लेकर सिक्स ऑफ अगस्त से आपको करवाना था, तो देख सकते हो जो लोग फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं करवाएंगे तो उस, उनका एडमिशन कैंसिल भी हो जाए, हो सकता है, ठीक है। तो ये ऑलरेडी मैंने बात कर रखा है, जो मैं रेगुलर देख रहे थे उनको तो पता ही हो। अब चलिए हम लोग शेड्यूल पे चलते हैं, ठीक है। ये चीज़ें था, सोचा आपको बता दूं, ठीक है। यहाँ पे जब आइएगा West Bengal centralise admission portal पे, तो schedule of phase two mop up round करके आएगा। यहीं पे क्लिक here to view कीजिएगा, यहीं पे कीजिएगा, आपको एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। चलिए मैं पीडीएफ को डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आपको समझ में आ चुकी है कैसे डाउनलोड करना है। तो देख सकते हो आप PDF finally mop up round schedule से रिलेटेड डाउनलोड हो चुका है। तो मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे, ठीक है। Centralised admission portal schedule of phase two mop up round, ठीक है। तो शेड्यूल को आप समझिए, एट अगस्त से आपका जो भी होगा, आपका एट अगस्त से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। Mop-Up Round जैसे मैंने बोला था पिछले वीडियोस में कि आठ से दस के बीच में आपका स्टार्ट हो जाएगा और फाइनली आपका आठ से स्टार्ट हो चुका है। तो publication of institution wise and course program wise vacancy list across the state, state after the completion of phase one of the centralised admission twenty twenty four on seven eight twenty twenty four. इन्होंने ये बोला है कि पब्लिश किया जाएगा जो भी मतलब कॉलेजेस होंगे, इंस्टीट्यूट जो भी होंगे, उनके courses program wise vacancy list को, मतलब किस कॉलेज में किस कोर्सेज में कितना सीटें अवेलेबल है, तो वो लोग रिलीज करेंगे। उसमें क्या होगा, फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, अगर मान लीजिए बिथुन कॉलेज है, मतलब यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता का कॉलेज है, आपका जो भी कॉलेज हो, जो भी यूनिवर्सिटी हो, तो उसमें क्या है कि कोई बीए का कोई कोर्स है, उसमें क्या है कि सीटों की संख्या कुछ, मतलब बीए में बीए हिस्ट्री ऑनर्स है, तो सीटों की संख्या मान लीजिए वहाँ पे पचास है। अब उसमें क्या है कि पचास में से बीस सीटें फुल हो गई, तो जो तीस सीटें होंगी वही सीटों को वो लोग बताएंगे कि हाँ ये कॉलेज में इतना सीटें अवेलेबल है, ठीक है। तो ये चीज़ें समझ में आ चुकी है। आ, फर्स्ट फेज का एडमिशन सात तारीख तक कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आठ तारीख को ये लोग मतलब कॉलेजेस वाइज जो भी कोर्सेस होगा, आ, जो भी आपका सीटें होंगी वो लोग रिलीज कर देंगे, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ चुका है, ठीक है। जहाँ पे भी नहीं समझ में आ रहा है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो।
हाँ भाई, अठारह अगस्त से, सॉरी आठ अगस्त से लेकर, सॉरी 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 आठ आठ अगस्त से लेकर सत्रह अगस्त 2024 तक आपका क्या होगा कि Mop-Up Round जो application in mop up phase mop up phase from one fresh applicant applicants, यानी आपका अप्लीकेंट जो Mop-Up Round होगा वो फेज मतलब स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर उसमें क्या होगा कि फ्रेश एप्लीकेशन वहाँ पे आप कर सकते हो, मतलब जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं आठ से सत्रह अगस्त के बीच में आप अप्लाई कर लेना, जिनको भी एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। उसमें हम बता देंगे, आपको गाइडेंस कर देंगे, ठीक है। उसके बाद मतलब जिनको मतलब सीट इससे पहले, जैसे कि पहले कैंडिडेट हैं फेज़ वन में जिन्होंने मतलब रजिस्टर कर दिया था, वो भी उनको भी मतलब यहाँ पे दिया गया है। और who who we are not allotted any seat in phase one, मतलब जो भी पहले कैंडिडेट है जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर दिया था और उनको सीट सीट नहीं मिला था फेज़ वन में, वो एलिजिबल है। और cancel their admission in phase, और दूसरे वो एलिजिबल हैं जो कैंसिल कर दिए थे एडमिशन को, वो एलिजिबल है। और did not take admission after seat allotment in phase one, तो और जो कैंडिडेट एडमिशन ले लिए थे, ठीक है, और कैंसिल कर दिए थे फेज़ वन में, वो तो एलिजिबल है ही है। और वैसे कैंडिडेट जो मतलब सीट अलॉटमेंट हो गया था और उन्होंने फीस पेमेंट नहीं किया था फेज़ वन में, तो वो वो भी एलिजिबल है। वो भी यहाँ तक समझ में आ चुकी है, तो मैं समझा देता हूँ आपको, ठीक है। तो देखिए, एक तो आठ आठ से सत्रह अगस्त के बीच में आपका जो होगा वो Mop-Up Round चलेगा, ठीक है। उसमें क्या होगा कि आपको फ्रेश आपको जो लोग अगर अप्लाई अभी तक नहीं किए थे वो भी एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है, वो अप्लाई कर लेंगे फ्रेश अप्लीकेंट्स। उसके बाद जो पहले कैंडिडेट है, एग्जिस्टिंग अप्लीकेंट है, मतलब जो पहले अप्लाई कर चुके हैं, उनको क्या हुआ, कोई भी सीट नहीं अलॉट हुआ था फेज़ वन में, वो भी एलिजिबल है। और उसके बाद कैंसिल जो एडमिशन कर दिए थे फेज़ वन में, वो भी एलिजिबल है। और जो एडमिशन नहीं लिए थे, जिनको सीट अलॉटमेंट हो गया था फेज़ वन में, वो भी एलिजिबल है, ठीक है। तो वो भी यहाँ तक समझ में आ चुकी है। उसी बीच में क्या होगा कि जब आठ से सत्रह अगस्त के बीच में ही आपका प्रेफरेंस फिलिंग का मौका दिया जाएगा कि कौन कॉलेज आपको रखना है, अब क्या है, सीटें जहाँ पे बची रहेंगी उसी हिसाब से आपको करना होगा, ठीक है। उसके बाद बीस अगस्त को क्या होगा, चार बजे publication publication of merit list and allocation list. क्या होगा कि तीन दिन बाद क्या होगा कि जिनका भी चला जाएगा प्रेफरेंस, उसके बाद क्या होगा कि तीन दिन बाद वो लोग आपका मेरिट लिस्ट निकाल देंगे, यानी एलोकेशन लिस्ट बीस तारीख को। और आपको बीस से तेईस अगस्त के बीच में आपको admission against against seat allotment, ठीक है। तो बीस से तेईस अगस्त के बीच में आपका एडमिशन होगा, जो भी सीट आपको एलोकेशन हुआ है। सत्ताईस अगस्त के शाम के चार बजे आपको publication of institution wise and course programme wise seat allotment in upgrade round phase two. अब क्या होगा कि
जो भी मतलब पब्लिकेशन किया जाएगा, ठीक है, आपका जो भी इंस्टीट्यूट है और कोर्स प्रोग्राम वाइज जो भी सीट अलॉटमेंट है अपग्रेड राउंड का, ठीक है, आपका मतलब सत्ताईस अगस्त का उन्होंने बोल रखा है कि आपका बताएंगे कि इसमें क्या है कि कोर्सेज प्रोग्राम वाइज किसमें क्या रहेगा, उसमें मतलब आप अपग्रेडेशन के लिए जा सकते हो। उसमें मेरे हिसाब से ये वैकेंसी वगैरह आप बताएंगे कि कितने इसमें खाली है, ठीक है। उसके बाद सत्ताईस से तीस अगस्त के बीच में आप एडमिशन होगा, ठीक है, अपग्रेड राउंड का सत्ताईस तारीख का आपका एलोकेशन होगा, जो भी अपग्रेड किए रहेंगे। मान लीजिए बीस से तेईस के बीच में जिन्होंने सीट सीट अलॉटमेंट हो गया, अब उनको क्या है कि are you want upgrade, अगर अपग्रेड करेंगे तो उनको मतलब सत्ताईस तारीख को एलोकेशन होगा, ठीक है। अगर जो नहीं करेंगे तो वो नो करके अपना एडमिशन ले लेंगे और वो उनका सिक्योर हो जाएगा, ठीक है, वो डायरेक्ट फिजिकल वेरिफिकेशन ले जाएंगे। जो लोग अपग्रेड दबाएंगे उनको उनका जो होगा पब्लिकेशन जो कोर्सेज वाइज उनका मतलब Phase-2 का जो अपग्रेड होगा वो सत्ताईस अगस्त को होगा शाम के चार बजे। यहाँ तक समझ में आ चुकी है, ठीक है। फिर सत्ताईस से तीस अगस्त के बीच में आपका जो भी एडमिशन होगा, जिनको भी सीट एलोकेशन हुआ है अपग्रेड राउंड में, मतलब जिनको अपग्रेड होगा सीट, उसमें क्या होगा सत्ताईस से तीस अगस्त के बीच में आपका अपग्रेडेशन का एडमिशन होगा। उसमें दिखेगा आपका पुराना जो सीट है वो तो दिखेगा, नया में जो अपग्रेड हुआ वो। अब उसमें क्या होगा कि अगर जिसमें आपको एडमिशन लेना है पुराने वाले में लेना है तो वैसे के वैसे छोड़ दीजिएगा, नए वाले में लेना है तो नए वाले में क्या होता है कि आप एडमिशन लोगे, अगर मान लीजिए अमाउंट ज़्यादा होगा नए वाले का तो जो पुराने वाले का पैसा एडजस्ट हो जाएगा, बस जो डिफरेंस अमाउंट होगा उसको पेमेंट करना होगा। अगर नए वाला का मान लीजिए अमाउंट कम हुआ पुराने वाले से तो जो जो अमाउंट होगा बीच का अमाउंट होगा वो रिफंड कर दिया जाएगा जब एडमिशन का प्रोसीजर एंड हो जाएगा तब, ठीक है, वो आपका बैंक अकाउंट इसलिए मांगा जाता है। और उसके बाद लास्ट जो रहेगा थ्री टू सेवन सितंबर के बीच में आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, जो भी एडमिटेड कैंडिडेट है कॉलेजेस वाइज, जब आपका आफ्टर Mop-Up Round मतलब Mop-Up Round के बाद आपका फिजिकल वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसमें तीन से सात सितंबर के बीच में आप जाकर फिजिकल वेरिफिकेशन करवा लीजिएगा। कॉलेजेस शेड्यूल निकालेगी, जो लोग Mop-Up Round में एडमिशन लिए हैं, जो भी कॉलेजेस एलोकेशन होगा वो कॉलेज के ऑफिशियल साइट पे जाइएगा। वहाँ पे जाने के बाद देख लीजिएगा शेड्यूल किनका किनका फिजिकल वेरिफिकेशन कोर्सेज वाइज भी आता है, स्टूडेंट का लिस्ट भी बहुत सारे कॉलेजेस निकालते हैं, तो कॉलेजेस वाइज बाद में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। जैसे जैसे आपका चलेगा ना वैसे वैसे हम बात कर लेंगे। और उसके बाद से आप क्लासेस ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि सात तारीख से जो फ़ेज़ वन का एडमिशन हुआ है सात तारीख से कॉलेजेस स्टार्ट हो गए हैं ओरिएंटेशन के। हो सकता है आपका कुछ क्लासेस छूटे, पर घबराना नहीं है, वो लोग मेकअप करवा देंगे, ठीक है। ये सारा चीज़ें ये हो सकता है थोड़ा मॉडिफिकेशन हो, अगर होगा तो वो लोग मतलब बता देंगे, ठीक है। तो ये सारा शेड्यूल है, होप यहाँ तक आपको समझ में आ चुकी है और मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। जहाँ पे भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। आठ अगस्त से आपका स्टार्ट होगा, जिनको अप्लाई करना होगा, जो न्यू फ्रेश अप्लाई करने वाले हैं वो भी कर सकते हैं, ठीक है। आपका उसके बाद इसमें वैकेंट लिस्ट भी आएगा आठ तारीख को, उसका आठ से सत्रह के बीच में अप्लाई करोगे, बीस तारीख को आपका लिस्ट आएगा, बीस से तीस में आप एडमिशन लोगे, सत्ताईस तारीख को आपका अगर जो लोग अपग्रेड के लिए जाएंगे तो सत्ताईस का अपग्रेड का रिजल्ट आएगा, सत्ताईस से तीस के बीच में आप अपग्रेड वाले एडमिशन लेंगे जिनको चाहिए होगा अपग्रेडेशन का। उसके बाद तीन से सात के बीच में आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आप क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। ये रहा पूरा प्रॉपर शेड्यूल आपको मैंने बता दिया। और चलिए गुड न्यूज़ है आपके लिए, मैंने सोचा आपको अच्छे से समझा दूं, ठीक है। जहाँ पे भी आपको समझ में नहीं आ रहा है आप हमसे ज़रूर पूछ सकते हो, ठीक है। और जैसे जैसे आपका राउंड चलेगा, जैसे जैसे आपका शेड्यूल रहेगा, वैसे वैसे मैं वीडियो के माध्यम से आपको डेफिनेटली अपडेट करते रहूँगा। और यहाँ पे आपको शुरू से एंड तक आपको हेल्प किया जाएगा, ठीक है। जैसे स्टार्ट हुआ आपका West Bengal centralise admission portal, सब तब से मैं सभी को कोशिश रहती है कि एक अच्छा इन्फॉर्मेशन आपको दूं ताकि आपका कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो चलिए फिर जैसे जैसे होता है आपको डेफिनेटली अपडेट किया जाएगा इस चैनल पे। और ठीक है, चलिए तब तक के लिए बाय, टेक केयर और ख्याल रखिए अपना।